हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल सर्मा कॉंसेप्ट सर्मा कॉंसेप्ट में आपका स्वागत है तो आज मैं आपके सामने एक नए नोटिश के साथ आया हूँ जो की दिली पलिश के बारे में है तो SSC ने अभी अभी एक नोटिश बेजा था जो एक्जाम क देता हूं तो चलो एक बार हम उसे नोटिश को देखते हैं तो देखे यह अपका नोटिश है जो SSC ने बेजा है इसमें क्या दे रख्खा है देखो वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि लास्ट में आपको जो कॉंस्टेबल एक्जाम है आपका जो दिली पलिस का है उसकी डेट आपको पता चलेगी जो कंबाइंड हायर स्केंडरी लेवल CHS 2019 है जो लेफ्ट जो बच गए थे जो कंडिडेट जिनोंने पेपर नहीं दिया था तो उनकी जो एक्जाम डेट है वो बारा दस से सोला दस दो जार बीस तक है 19 दस से 21 दस दो जार बीस एंड कब तक हो 26 दस 2020 कुन का पेपर है ठीक है और यह कहा जूनियर इंजिनियर का इसका स्विल मेकैनिकल इलेक्टिकल एंड क्वान्टिटिव सर्विइंग एंड कॉंट्रैक्ट एंड जामिनेशन है 2019 27 दस दो जार बीस से 30 दस दो जार बीस तक ठीक है कम्बाइंड ग्रेजुइट लेवल एक्जामिनेशन टायर टू जो उसका एक्जाम होँआपका ग्यारवे महीने में दो तारिक से पांच तारिक तक होगा एक्जामनेशन फॉर स्लेक्शन पोस्ट के लिए वो है 6-11-2020, 9-11-2020 और 10-11-2020 है स्टेनोगरापर का है आपका 11-10, सोरी 16-11-2020 से 18-11-2020 तक जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर, जूनियर ट्रांसलेटर इनका जो एक्जाम है 19-11-2020 को है और जो CPU का आपका पेपर है, फर्ष्ट पेपर है, उसका एक्जाम है जए सब इस्पेक्टर ने दिली पुलिस एंड दिली पुलिस तक है अब देखो जो लास्ट में जो मैन है आपका, मैन तो सभी हैं लेकिन जो अभी अभी फोर्म निकले हैं वो देखना दिली पुलिस जो कोस्टेबल का जो एक्जाम है वो आपका 27-11-2010 यानि कि नॉम्बर 27-11-2010 से 30-11-2020 तक ठीक है 20-2010 बोल दिया था तो 27-11-2020 से 27-11-2020 तक है 1-12-2020 से 3-12-2020 है ठीक है और देखना 27-12-2020 से 11-12-2020 एंड 14-12-2020 तक आपका एक्जाम होगा तो आपका नॉम्बर में आपका एक्जाम है प्लीज अच्छे से तयारी करें ये आपके लिए एक मौका है ठीक है तो चलो आज के लिए इतना ही थैंक यू फॉर वाचिंग